हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Vishal and I welcome you all in today's video. I hope आप सभी पढ़ाई कर रहे होंगे। आज की इस वीडियो में हम SENTENCE के बारे में जानेंगे। तो एक SENTENCE बस एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है, यानी कि वर्ड्स का समूह होता है जिसका एक मीनिंग हो, उसको हम एक SENTENCE कह सकते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे एक वर्ड लिखा he loves chess. अगर इसका हम मतलब देखने की कोशिश करें हिंदी में तो होगा वह है पसंद करता है चेस। तो यहाँ पे नाम ही है, तो हम बोल सकते हैं इस तरीके से, यानी कि वह व्यक्ति चेस खेलना पसंद करता है। तो इसका एक मतलब हो रहा है, एक दो तीन वर्ड से मिलके ये एक पूरा ग्रुप ऑफ वर्ड्स हो रहा है। तो हम बोल सकते हैं ये जो एक यहाँ पे वर्ड्स हैं इसको हम SENTENCE कह सकते हैं कि ये एक SENTENCE है।
कोई सेंस है इस बात की?
हाँ। इसका एक सेंस है इसलिए इसको SENTENCE कहा जा सकता है। अगर इसमें सेंस नहीं होता तो ये SENTENCE भी नहीं हो रहा होता। तो एक SENTENCE बस ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है, इतनी सिंपल सी बात है। अब हम देख सकते हैं कि जो SENTENCE हमारा होता है उसके भाग कौन कौन से हो सकते हैं, यानी कि अगर हम देखें इस SENTENCE के कंपोनेंट क्या क्या हो सकते हैं, यानी कि वो किस किस चीजों से मिलकर बना हुआ है। तो एक जो SENTENCE होता है वो हमारे दो चीजों से मिलकर बन सकता है। पहली चीज है सब्जेक्ट, दूसरी चीज है प्रेडिकेट। तो क्या होता है सब्जेक्ट और क्या होता है प्रेडिकेट? सब्जेक्ट यानी कि SENTENCE का वह भाग जिसके बारे में बात कही जा रही है या फिर जिसके बारे में आगे जो भी बात लिखी गई है वो मेरा सब्जेक्ट होता है। For example, loves chess, he loves chess, पसंद करता है चेस को। कौन पसंद करता है, किसके बारे में बात कही गई है? ही के बारे में। तो यहाँ पे जो ही होगा वो क्या हो जाएगा, एक सब्जेक्ट हो जाएगा हमारे SENTENCE का, क्योंकि उसके बारे में बात कही गई है। तो जिसके बारे में बात कही जाएगी वो क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट हो जाएगा। तो ये मेनली क्या हो सकता है, एक नाउन हो सकता है। अब नाउन का मतलब ये हुआ कि नाउन फ्रेज भी हो सकता है। नाउन अगर एक वर्ड में है तब भी, एक से ज्यादा वर्ड में है तब भी। नाउन की जगह पे हम इसमें जीरंड फॉर्म का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, हम आगे आगे बढ़ेंगे और हमने वर्ब की वीडियो में इसको जाना भी था। तो हम जीरंड का यूज कर सकते हैं, इन्फिनेटिव का यूज कर सकते हैं और किसी नाउन फ्रेज का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब क्योंकि यहाँ पे नाउन है और नाउन की जगह पे आने वाले वर्ड प्रोनाउन कहलाते हैं, तो हम प्रोनाउन का भी इस्तेमाल यहाँ पे कर सकते हैं। सिंपल। तो वो क्या जाएगा, सब्जेक्ट रहेगा। सब्जेक्ट के अलावा जितना भी पार्ट SENTENCE का होगा उसको हम कह देंगे प्रेडिकेट। इस वाले एग्जाम्पल अगर हम देखें, ही सब्जेक्ट था तो ये जो बचा हुआ जितना भी पार्ट है इसको हम कहेंगे प्रेडिकेट। क्या कहेंगे, प्रेडिकेट कहेंगे। तो अगर हम देखें यहाँ पे SENTENCE में ही, तो प्रेडिकेट पार्ट में वर्ब भी आ रही है और ये एक और वर्ड आ रहा है जिसको हम इस SENTENCE का ऑब्जेक्ट कहेंगे। तो प्रेडिकेट पार्ट में हम बोल सकते हैं वर्ब होगी मेरी, ठीक है। वर्ब में भी कौन कौन सी, मेन वर्ब भी हो सकती है और हमारी हेल्पिंग वर्ब भी हो सकती है। उसके बाद में जो दूसरा पार्ट होगा वो हमारा ऑब्जेक्ट होता है।
ऑब्जेक्ट यानी कि जो भी काम हो रहा है उसका असर किसके ऊपर पड़ रहा है, यानी कि जैसे कि यहाँ पे पसंद करना, तो वह पसंद तो करता है लेकिन किसे पसंद करता है, क्या पसंद करता है, तो हम बोलेंगे चेस पसंद करता है। तो चेस यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट की तरह काम कर रहा हो। ठीक है, अब इन चीजों को हम डिटेल में थोड़ा सा पढ़ेंगे। उसके बाद में एक और चीज जो प्रेडिकेट के रूप में हम लिख सकते हैं वो हो जाएगा कॉम्प्लीमेंट। कॉम्प्लीमेंट कॉम्प्लीमेंट वो वर्ड होते हैं या वो ग्रुप ऑफ वर्ड्स होते हैं जो एक सब्जेक्ट के लिए लिखा गया होता है। यानी कि अगर एक सब्जेक्ट के लिए कोई सी भी बात लिखी हुई है यहाँ पे, वो नाउन हो सकती है, वो एक वर्ब हो सकती है, वो एक एडजेक्टिव हो सकती है, वो एक एडवर्ब हो सकती है, तो हम कहेंगे वो क्या है, वो एक कॉम्प्लीमेंट है, उस सब्जेक्ट के बारे में कही गई बात है। ठीक है, तो ये होते हैं हमारे एक सेंटेंस के कंपोनेंट। अब इसके बाद हम देखेंगे हमारे सेंटेंस के टाइप कौन कौन से होते हैं। तो टाइप्स ऑफ सेंटेंस क्या क्या हो सकते हैं वो हम देखने की कोशिश करेंगे। टाइप्स ऑफ सेंटेंस, तो एक सेंटेंस के मेनली पांच टाइप हो सकते हैं। कौन कौन से? पहला होता है Declarative, या हम कहें assertive sentence, या इन्हीं को एक और नाम दिया जा सकता है स्टेटमेंट्स। क्या होते हैं Declarative sentences, क्या होते हैं असर्टिव, क्या होते हैं स्टेटमेंट्स, क्या होते हैं? तो Declarative, असर्टिव या स्टेटमेंट ऐसे sentences होते हैं जिसमें हम किसी भी बात को बता रहे होते हैं, यानी कि किसी भी चीज के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहे होते हैं, जानकारी दे रहे होते हैं। अगर हम किसी चीज की इंफॉर्मेशन दे रहे हैं तो हम बोल सकते हैं ये सारे सेंटेंस, इनमें से कोई सा भी एक सेंटेंस हो सकता है Declarative, असर्टिव या फिर स्टेटमेंट। एग्जाम्पल के लिए हमने बोला they are coming, वे आ रहे हैं। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम एक इंफॉर्मेशन दे रहे हैं कि वो कोई से भी लोग हैं वो आ रहे हैं, यहाँ पे आने का काम होने वाला है या हो रहा है। तो एक इंफॉर्मेशन दे दी गई यहाँ पे। यहाँ पे ना कोई क्वेश्चन पूछा गया, ना कोई ऑर्डर दिया गया, ना कोई और काम हुआ, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इंफॉर्मेशन दे दी गई है। तो हम कह सकते हैं ये सेंटेंस मेरा कैसा है, Declarative या फिर assertive sentence है। अब असर्टिव या Declarative या स्टेटमेंट जो होते हैं वो दो टाइप के हो सकते हैं। कौन कौन से? पहला है हमारा निगेटिव्स, यानी को निगेशन करके भी हम लिख सकते हैं। तो निगेटिव्स क्या होते हैं? ऐसे सेंटेंस जिसमें कोई इंफॉर्मेशन तो दी जाए लेकिन उसमें not, no, never ऐसे वर्ड्स का भी इस्तेमाल किया जा रहा हो,
No, never, not.
यानी जिसमें काम के ना होने की बात की जा रही हो। हिंदी में अगर हम देखें तो नहीं शब्द का प्रयोग हो रहा हो, तो हम कह सकते हैं नेगेटिव। अगर इसी सेंटेंस को हम यहाँ पे दोबारा लिखने की कोशिश करें तो हम बोल सकते हैं they are not coming. तो यहाँ पे भी जानकारी ही दी जा रही है, जानकारी ही दी जा रही है कि they are not coming. अब बस क्या हो गया कि पहले आ रहे थे, कमिंग थे, अब यहाँ पे कमिंग नहीं हो गया, मतलब आ नहीं रहे हैं, तो they are not coming. इस नॉट ने क्या बताया, इस नॉट ने बताया कि ये हमारा negative sentence है और नॉट को हम यहाँ पे कहेंगे एक निगेटिव वर्ड की तरह ये काम कर रहा है।
ठीक है, दूसरा स्टेटमेंट या Declarative sentence अगर हम बोलें तो निगेटिव थे, हम बोल सकते हैं अफर्मेटिव, अफर्मेटिव या फिर अफर्मेशन करके भी हम इसको लिख सकते हैं। ये जो एग्जांपल हमने यहाँ पे लिखा हुआ है, ये एग्जांपल किसका है? ये अफर्मेटिव का एग्जांपल है। यानी कि अगर हमने बोला कि they are coming की जगह इस बार डांसिंग लेते हैं, they are dancing, वे नाच रहे हैं, ठीक, वे नाच रहे हैं, तो they are dancing, क्या यहाँ पे नहीं शब्द का प्रयोग हुआ? जो भी वर्ब है उसके होने को बता रहा है, उसके ना होने को नहीं बता रहा है। इसमें बोल रहा है कम मतलब आना, आ रहा है क्या? नहीं आ रहा है। काम के ना होने को बता रहा है, इसमें काम के होने को बता रहा है, तो हम बोल सकते हैं ये affirmative sentence है। और दोनों के दोनों ये सेंटेंस जो है उनको हम कह सकते हैं Declarative, असर्टिव या फिर स्टेटमेंट्स, Interrogative। Interrogative इन इंटेरोगेटिव्स को हम क्वेश्चंस भी बोल सकते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछने के लिए ही इस्तेमाल किए जाते हैं, क्योंकि क्वेश्चन पूछने के लिए ही इस्तेमाल किए जाते हैं। यानी कि जब भी हमें किसी व्यक्ति से कोई प्रश्न पूछना होगा, कोई सवाल करना होगा, पूछताछ करनी होगी, तो हम इन इन sentences का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे हमने पूछा कि आप कैसे हैं, तुम्हारा नाम क्या है, ये क्या है, मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ, आप क्या कर रहे हैं, तो इन सब sentences में हम पूछ रहे हैं कि काम जो वर्ब है वो क्यों, क्या, कैसे हो रही है। तो हम बोल सकते हैं ये जो जितने भी सेंटेंस अभी थोड़ी देर पहले हमने बोले वो सारे के सारे कैसे हैं, इंट्रोगेटिव हैं या फिर क्वेश्चंस हैं। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए हम बोल सकते हैं how are you, बहुत ही कॉमन सा सेंटेंस है, how are you या how are you doing. तो how are you का मतलब आप कैसे हैं, तो यहाँ पे पूछ रहे हैं ना कि आप कैसे हैं, तो जब हम पूछ रहे हैं तो इंट्रोगेटिव। लास्ट में क्या आया, लास्ट में आ गया हमारा क्वेश्चन मार्क। तो ये भी हमेशा याद रखेंगे क्योंकि क्वेश्चन वर्ड है, क्वेश्चन वर्ड है तो हम बोलेंगे क्वेश्चन मार्क, यानी कि ऐसा मार्क जो बता रहा है, ऐसा चिन्ह जो कि बता रहा है कि मेरा सेंटेंस कैसा है, क्वेश्चन है, या फिर हम बोले इंट्रोगेटिव है। ठीक है, अब जो इंट्रोगेटिव होते हैं वो दो टाइप के हो सकते हैं। पहला जो होता है वो होता है सिंपल, या फिर हम कहें फर्स्ट इंट्रोगेटिव। ठीक है, इन्हीं को हम यस नो क्वेश्चन भी कहते हैं, यस नो क्वेश्चंस भी कहते हैं। यानी कि ऐसे सेंटेंस होते हैं जिनकी शुरुआत में आती है हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद में हमारा सब्जेक्ट आता है, उसके बाद में बाकी सेंटेंस हम निकालते हैं। शुरुआत में हेल्पिंग वर्ब आ रही है तो बोलेंगे सिंपल या फिर यस नो क्वेश्चंस हैं। यस नो क्वेश्चंस इनको इसलिए कहते हैं क्योंकि जब भी हम इनका आंसर निकालने की कोशिश करेंगे तो वो यस या फिर नो में निकलेगा। जैसे हमने अगर पूछा क्या आप विद्यालय जाते हैं, तो आप बोल सकते हैं यस या फिर नो, इसके अलावा आपका कोई भी आंसर नहीं होगा। हमने बोला क्या ये एक पेंसिल है, तो नहीं है, तो हम इसका आंसर बोलेंगे नहीं, तो नहीं यानी कि नो, क्या, सिंपल इंट्रोगेटिव था। ठीक, दूसरे जो होते हैं वो होते हैं हमारे डबल इंट्रोगेटिव, या फिर हम उसको कह सकते हैं डब्ल्यू एच क्वेश्चंस।
क्यों बोलते हैं W H question? W H question इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें हम इस्तेमाल कर रहे होते हैं एक डब्ल्यू एच वर्ड का, जैसे कि यहाँ पे हाउ लिखा हुआ है तो इसकी शुरुआत में डब्ल्यू एच वर्ड आता है, साथ में हेल्पिंग वर्ब आती है, फिर सब्जेक्ट आता है और आगे का बाकी सेंटेंस आ रहा होता है, लास्ट ऑप्शन आगे आएगा। तो डब्ल्यू एच वर्ड का इस्तेमाल हो रहा होता है, हम वहां पे इस्तेमाल कर सकते हैं सबसे शुरुआत में डब्ल्यू एच वर्ड का। ठीक है, इसकी हिंदी कैसे बनती है? इसकी जो हिंदी होगी इसकी शुरुआत में क्या आता है कि क्या आपने ऐसा किया, क्या ये एक पेंसिल है, क्या आप पढ़ाई कर रहे हैं, क्या आप स्कूल जाते हैं, क्या आप बाजार जा रहे हैं। तो क्या क्या करके जब हम पूछ रहे होंगे ज्यादातर तो वो सिंपल इंट्रोगेटिव ही होता है या फिर हम कहें यस नो क्वेश्चन ही होता है। डब्ल्यू एच वर्ड में जैसे कि हमने बोला क्या, कब, क्यों, कैसे, कहां, किसका, कितना, कितने, तो ये सारे वर्ड का जब इस्तेमाल हम कर रहे होंगे सेंटेंस के अंदर तो उसकी इंग्लिश यहाँ पे आ रही होगी, हेल्पिंग वर्ब आएगी, सब्जेक्ट आएगा, सेंटेंस। तो ये थे हमारे interrogative sentence. जो हमारा अगला टाइप ऑफ सेंटेंस है वो है एक्सक्लेमेटरी। Exclamatory sentence क्या होते हैं? Exclamatory sentence ऐसे सेंटेंस होते हैं जो हमारी भावनाओं को जोर देकर बता रहे होते हैं, यानी कि जो भी हमारी एक्सप्रेशंस, हमारी फीलिंग्स होती हैं उनको एम्फसाइज करते हैं, एम्फसाइज कर देते हैं, emphasizes our feelings, our emotions, ये सब चीजों को एम्फसाइज करने का काम होता है Exclamatory sentence. यानी कि जब भी जोर देकर बोल रहे होंगे, जैसे हमने बोला गुस्सा आ रहा है मुझको, तो यहाँ पे जो गुस्से की भावना होगी, फीलिंग होगी, वो यहाँ पे एम्फसाइज कर देगा Exclamatory sentence. कोई भी चीज हमको बहुत अच्छी लग रही है तो मेरे अंदर एक भावना आई होगी, हमको वो चीज अच्छी लगी, अब उस चीज को हम बहुत ज्यादा स्केल पे बोलेंगे, बहुत ज्यादा मात्रा में बताने की कोशिश करेंगे, जोर देके बोलेंगे, तो हम बोलेंगे वो सेंटेंस एक्सक्लेमेटरी है और वो जो वर्ड है वो एम्फसाइज हो रहा है, यानी कि उस पर जोर दिया जा रहा है। जोर देना होता है एम्फसाइज का मतलब, ज्यादा ध्यान उस चीज पे लगा के किसी चीज को कहना। तो Exclamatory sentence होते हैं वो हम कह सकते हैं दो टाइप से बन सकते हैं। पहला होता है हमारा जिसमें हम इंटरजेक्शन का यूज करते हैं, इंटरजेक्शंस का यूज करते हैं, जैसे कि वाओ, जैसे कि अलास, जैसे कि ओ, जैसे कि हुर्रे या हुर्रा, जैसे कि हमने बोला हश। तो ऐसे बहुत सारे वर्ड हैं जिनका हम इस्तेमाल कर सकते हैं। हिंदी में हम जैसे बोलते हैं अरे, तो अरे वर्ड भी एक इंटरजेक्शन की तरह इस्तेमाल हो रहा होता है जो कि हिंदी का वर्ड है, ऐसे हम बोल सकते हैं। दूसरा हम क्या यूज कर सकते हैं, हम व्हाट का इस्तेमाल कर सकते हैं। व्हाट के बाद में एक आर्टिकल यानी कि ए या फिर एन लगाएंगे, उसके साथ में एक एडजेक्टिव लिखेंगे और उसके बाद में जाएगा हमारा ऑब्जेक्ट या फिर कह सकते हैं सब्जेक्ट जिसकी हम बात कर रहे हैं।
क्योंकि ये एक एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है तो आखिरी में हमारा एक्सक्लेमेटरी मार्क भी आएगा। जैसे कि हमारा क्वेश्चन मार्क आ रहा था interrogative sentence में, यहाँ पे एक्सक्लेमेटरी मार्क आएगा, एक्सक्लेमेटरी मार्क, प्रश्न विस्मयादि बोधक चिन्ह। दूसरा हम इसमें एक और तरीके से बना सकते हैं, हाउ करके, ठीक है। हाउ के बाद में आएगा एडजेक्टिव, फिर आएगा हमारा ऑब्जेक्ट, यानी कि जिसकी ऊपर बात कर रहे हैं, जिसके बारे में बात करी जा रही है, और आखिरी में आएगा हमारा हेल्पिंग वर्ब। अब क्योंकि ये भी सेंटेंस कैसा है, एक्सक्लेमेटरी है, तो इसके लास्ट में भी क्या जाएगा, एक्सक्लेमेटरी। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं तो हम एक एग्जाम्पल के देखते हैं, what what ए या एन इस्तेमाल कर लेते हैं, ए एडजेक्टिव, एडजेक्टिव यानी कि विशेषता, एडजेक्टिव पढ़ाया हुआ हमने, तो वहां पे हम बोल सकते हैं ब्यूटीफुल ले लिया, beautiful, what a beautiful object, कोई सा भी ऑब्जेक्ट ले लो, what a beautiful painting, और आखिरी में रहेगा ये सुंदर सा एक्सक्लेमेटरी मार्क। तो what a beautiful painting, ये क्या हो जाएगा, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस हो जाएगा। इसका मतलब हुआ कि जो पेंटिंग है वो बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल है, सुंदर है। तो थोड़ी बहुत अगर सुंदर होती है तो कोई बात नहीं, लेकिन बहुत सुंदर है। हमारी जो भावनाएं हैं उस की सुंदरता को लेके वो बहुत ज्यादा है और वो एम्फोसाइज की जा रही है इस सेंटेंस के द्वारा कि हमें बहुत अच्छी लगी है पेंटिंग, ठीक है। ऐसे ये हाउ करके भी बोल सकते हैं, how beautiful, देखो हाउ के बाद में देखते हैं तो how beautiful painting is या फिर पेंटिंग वॉज, तो वो हम यहाँ पे हेल्पिंग अपनी चेंज कर सकते हैं उस सेंटेंस के हिसाब से। तो ये हो जाएगा हमारा